आ गई है नई टीआरपी लिस्ट सामने, कौन से शो ने मारी बाजी, कौन सा शो रहा बॉटम, चले जान लेते हैं हमारी स्पेशल वीडियो में। नंबर टेन की पोजीशन पर है bhagyalakshmi. जी हाँ, व्यूअर्स इंतजार करते करते थक गए कि कब लक्ष्मी बेगुनाह साबित होगी और कब पारो का सच सामने आएगा, लेकिन आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और नीलम को पता चल गया कि पारो जो है वो ऋषि की ही बेटी है, इसीलिए यहाँ पर नीलम ने लक्ष्मी को बचा लिया। शो को पसंद किया जा रहा है, लेकिन ये इंतजार काफी महंगा पड़ा, इसलिए शो नंबर टेन की पोजीशन पर है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं नंबर नाइन की। नंबर नाइन पर है parineeti. जी हाँ, परी जो है वो पार्वती बनकर लौटी है। लीप आ गया है शो में और पार्वती जो रिवेंज लेने आई है राजीव और नीति से, यही कहानी अब फैंस को पसंद आ रही है और इसीलिए शो को रिस्पॉन्स मिला है और शो काफी समय बाद नंबर नाइन की पोजीशन पर आया है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं नंबर एट की। नंबर एट पर है shivshakti. फैंस को ये शो बहुत पसंद आ रहा है, कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है और shivshakti की जो कहानी है वो इतनी मजेदार है कि फैंस जो है अपना प्यार इस शो को देते हुए नजर आ रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं नंबर सेवन की। नंबर सेवन पर है kundalibhagya. जी हाँ, शो को प्यार तो मिल रहा है लेकिन इस प्यार में थोड़ी कमी रह गई, इसलिए शो नंबर सेवन की पोजीशन पे। हालांकि शर्लिन और पृथ्वी के कमबैक की न्यूज सुनते ही फैंस काफी एक्साइटेड हो गए हैं। बात करते हैं नंबर सिक्स की। नंबर सिक्स पर है laughterchefs. जी हाँ, अपनी कॉमेडी से भरपूर कहानी लेकर जब ये शो आता है तो फैंस काफी एक्साइटेड हो जाते हैं। सेलिब्रिटीज जब खाना बनाते हैं तो फैंस को काफी अच्छा लगता है, इसलिए शो को मिल रहा है काफी सारा प्यार और शो जो है नंबर सिक्स की पोजीशन पर है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं नंबर फाइव की। नंबर फाइव पर है udnekiaasha. हाल ही में ही शुरू हुआ ये शो फैंस को काफी पसंद आ रहा है। जी हाँ, आपको बता दें कि शैली जो है वो जल्द ही रोशनी और तेजस को एक्सपोज करेगी। उनकी शादी होने जा रही है, लेकिन शादी में ही बड़ा भांडा फूटने वाला है रोशनी का। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं नंबर फोर की। नंबर फोर पर है jhanak. jhanak अपनी कहानी से लोगों को काफी एंटरटेन करता हुआ आया है और शो जब से शुरू हुआ है तब से टीआरपी में भी रहता है। शो में आप देखने वाले हैं कि अर्शी और अनिरुद्ध की शादी हो रही है। काफी समय से इंतजार कर रहे थे फैंस, लेकिन अब फाइनली ये शादी हो रही है, लेकिन jhanak इस शादी को रोकने वाली है और फैंस को इसी बात का इंतजार भी है। शो को अच्छी खासी टीआरपी मिल रही है। शो नंबर फोर की पोजीशन पर बना हुआ है। आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री पर है राजन शाही का शो yehrishtakyakehlatahai. वेल, शो में काफी ज्यादा उतार चढ़ाव देखने को मिले हैं, जहां पर अरमान और रूही की शादी टूटी तो वहीं अब अरमान अभीरा से प्यार करने लगा है और उसे पाने की जिद में अड़ा हुआ है। लेकिन अब अरमान की पहली माँ यानी कि जो रियल मॉम है शिवानी, उनकी एंट्री होने जा रही है और फैंस को इंतजार है देखने का कि आखिर कौन है ये शिवानी और क्या अभीरा मिलवाएगी अरमान को उसकी रियल मॉम शिवानी से। शो को टीआरपी मिल रही है और शो जो है वो नंबर थ्री की पोजीशन पर बना हुआ है।
आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं नंबर टू की। नंबर टू पर है ghumhaikisikeypyaarmeiin। वेल दोस्तों, कहानी में लीप आया, लीप के बाद फैंस शक्ति अरोड़ा को फैंस जो हैं वो शक्ति अरोड़ा को काफी मिस कर रहे हैं और उन्हें काफी याद करते हुए हर एपिसोड में नजर आते हैं। लेकिन शो में जो है वो शवि जो है वो सई को काफी प्यार कर रही है, माँ का प्यार देने की कोशिश कर रही है, लेकिन जो सई के पापा हैं रजत, वो काफी दूर दूर रहते हैं अपनी ही बेटी सई से। ऐसे में क्या सभी मिलवा पाएगी उसके सई को उसके पापा से और प्यार दिलवा पाएगी क्या सई को? देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है। और शो काफी अच्छा रिस्पॉन्स कर रहा है, लीप के बाद भी फैंस पसंद कर रहे हैं। नंबर वन की बात करें तो हमेशा की तरह राजन साई का शो anupama नंबर वन की पोजीशन पे है। जी हाँ, टीआरपी किंग anupama अपनी जबरदस्त कहानी, जबरदस्त ट्रैक के साथ नंबर वन की पोजीशन पर है और काफी समय से बना भी हुआ है। शो में आप देख रहे हैं कि इस समय डिम्पी और टीटू की शादी का ट्रैक चल रहा है, लेकिन वनराज इस शादी को रोकने वाला है क्योंकि यहाँ पर टीटू के अतीत का खुलासा होने वाला है। आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर टीटू की मॉम की एंट्री होने वाली है, जो कि अपने पति को मारकर जेल में बंद थी और यही बात वनराज चीख चीख कर पूरे परिवार को बताएगा और रोक देगा इस शादी को। क्या anupama इस शादी को करवा पाएगी? देखना होगा, बहुत ही मजेदार। फिलहाल दोस्तों, आपको कैसी लगी ये टीआरपी लिस्ट हमें कमेंट करके शेयर करें कि आपको लगता है कि कोई सा शो जो है गलत पोजीशन पर है या फिर उसको इस पोजीशन पर होना चाहिए था, तो हमें ढेर सारे कमेंट्स करके अपनी राय देना ना भूलें और ऐसी ही लेटेस्ट अपडेट जाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।